गुड आफ्टरनून। देखो, ये बड़े ही शॉर्ट ड्यूरेशन पे इस क्लास को इसलिए ऑर्गेनाइज किया कि शाम को साढ़े छः बजे bpsc 69th वालों का मेंस का क्लास है और उस क्लास को कैंसिल नहीं किया जा सकता था। तो ये तो जो लोग जुड़ गए हैं, जो नहीं जुड़े हैं उनका वीडियो, उनके लिए वीडियो अवेलेबल रहेगा। तो ऑफलाइन में भी यहाँ पे हैं, आप लोग भी हैं, सब लोग ऑनलाइन में हैं। देखो, ये जो चर्चा है, डिस्कशन है, डिस्कशन को एक, एक कैंडिडेट जो सिलेक्ट हुए थे इस बार डीएसपी में, तो उन्होंने सिलेक्शन के बाद एक अपना कमेंट भेजा था। तो उस कमेंट को पढ़ के, पढ़ के आपको इसको सुनाता हूँ। देखो, ये बिहार ऑफिसर्स का जो 67 वाला जो ग्रुप था, ऑफिसर सिलेक्शन के बाद वाले, तो उसमें ये कैंडिडेट है, इनको डीएसपी में का रैंक मिला हुआ है। ये जो कमेंट इन्होंने दिया था, उस कमेंट से ही स्टा-, इसको स्टार्ट करते हैं। आपका जो डिस्कशन है उसमें लिखा हुआ है, I would also like to share my experience. I actually gave 4-5 mock interview at different institutions. Few interview, interviews were as long as 30-35 minutes. Questions were very different than the actual interview. Only Aastha interview gave me the real experience during mock. This panel asked me the question on the line as it was asked in the real interview. Even the body language of Aastha panel members, their style, direction of question, everything was on the same line as real interview. Mock of Aastha is, was close to real interview. Thank you so much to the whole team. Your effort, uh, your efforts helped me achieve DYSP rank. ठीक है, क्या बता रहे हैं, क-, बेटा बता रहे हैं कि इन्होंने बहुत जगह पे, अ, इंटरव्यू तो दिया, आप मीनिंग तो समझ ही गए होंगे कि थर्टी थर्टी फाइव मिनट तक लोगों ने मॉक लिया, लेकिन उसका कोई, और ये बात मैं भी जानता हूँ, ठीक है, हम भी इस बात को जानते हैं, इसलिए नहीं जानते कि हम Aastha IAS के, Aastha IAS में इंटरव्यू कराते हैं या हम, और बाई नेचर हमारा ये कहा जाए कि एक, अ, प्रोफेशनल राइवलरी और दूसरे को नीचे दिखाना, अपने आप को बड़ा दिखाना, ये। लेकिन मैं अपनी बात मानूं तो मैं, मैं ये जो बीपी, बिहार में जो, जो bpsc के लेवल पे जो कंपटीशन है, उससे अपने आप को थोड़ा सा अलग मान के चलता हूँ। हम इस कंपटीशन में हमसे कई लोग पूछते हैं तो मैं बताता भी हूँ कि हम लोग इस रेस में नहीं हैं। ये जो सो कॉल्ड bpsc का कंपटीशन होता है, क्योंकि हम एक्चुअली टीचर आईएएस के थे, हम लोग मुखर्जी नगर में bpsc पढ़ाने के लिए थोड़ी आए थे, हम लोग तो आईएएस को पढ़ाने आए थे। तो हम उस, हम ये जो कहा जाए कि ये जो सो कॉल्ड कंपटीशन है, अब तो बहुत सारे लोग, सारे विद्यार्थी बने हुए हैं अपने यहाँ से जो पढ़े, पर तो क्या है, तो फिर हम लोग हैं क्या? तो यही कोशिश ये रहती है कि जो bpsc की जरूरत, जो इंटरव्यू आप देने जा रहे हो, उस इंटरव्यू में जैसा वहां पे है, ठीक है, जो वहां पे होने वाला है, ऐसा फीलिंग आप यहाँ से लेके जाएं।
माने प्रिपरेशन का मतलब यही होता है कि, और स्मार्ट आदमी, स्मार्टनेस का भी मतलब यही होता है। स्मार्टनेस का मतलब क्या होता है, सोचो विराट कोहली जैसे लोग हैं, सेवन स्टार में रहने वाले लोग हैं, और, और 48 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर आकर के और पूरे दिन बैटिंग करते हैं। अब वहां पे वो ये डिमांड करने लगे कि मुझे भाई, मैं तो सेवन स्टार का रहने वाला हूँ, मेरा तो गर्मी में मैं 48 डिग्री पे कैसे बैटिंग करूंगा, मुझे तो भाई यहाँ पर एयर कंडीशनिंग कराया जाए। है पॉसिबल ये चीज़? स्मार्ट आदमी का मतलब क्या हुआ, जरूरत पड़ा तो सेवन स्टार का लग्जरी एंजॉय कर रहा है, और जरूरत पड़ा तो 48 डिग्री सेल्सियस में और मिट्टी के ऊपर लुढ़क रहा है, गिर रहा है, पड़ रहा है, इस तरह का काम कर रहा है, भाग रहा है। स्मार्टनेस का मतलब ये होता है जैसा देश वैसा भेष। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखेंगे। यहाँ पे मुखर्जी नगर की बात करूं तो मुखर्जी नगर में कई जगह आपको ऐसे मिलेंगे जो एकदम लगेगा कि यूपीएससी के स्टैंडर्ड भौचक रह जाएंगे आप। इतने अच्छे अच्छे एम्बियंस हैं यहाँ पे, ऐसे ऐसे पैनल के लोग हैं, ऐसा ऐसा क्लास, ऐसा ऐसा वहाँ पे मॉक रूम है, ये सब चीज़ें हैं। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत इस बात की है कि वो बहुत अच्छा है यूपीएससी के लिए, लेकिन वो bpsc के लिए किसी काम का नहीं है। bpsc के लिए जो जो रूम का जो सेटअप है, चाहे जो पैनल के लोगों का जो बोलने का तरीका है, जो क्वेश्चन पूछने का तरीका है, अगर इसकी समझ नहीं है तो ऐसे जगह जा करके आप, जैसे नहीं कहा जाता है कि ईगो सेटिस्फाई ही होगा कि मैंने बहुत प्रयास किया, उस प्रयास से कोई कंक्लूजन नहीं निकलने वाला है। हमने एक वीडियो, सबको पता है, मैंने एक वीडियो कल जो बनाया था तो ऐसे ही बना दिया था, और उसको अगर थोड़े में सब अगर ब्रीफ में अगर उसको बताऊं, उसको आपको एक ब्रीफ में उसका एक फॉर्मेट अगर बताऊं कि मैंने कल क्या डिस्कस किया था, तो आप सब लोगों को पता है कि हमने सबसे पहले हमने बताया था जो आपकी सबसे बड़ी अभी ज़रूरत है कि वो ज़रूरत है कि मेरा फोकस एरिया क्या है, मैं मेरा मेरा इंटरव्यू का सिलेबस क्या है, मैं bpsc में जब इंटरव्यू देने के लिए जाऊंगा या जाऊंगी तो मेरा मुझसे किस द, किस रेंज में क्वेश्चन पूछा जाएगा, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये पर्सनालिटी टेस्ट है, तो पर्सनालिटी टेस्ट है तो मेरा फोकस एरिया क्या हो, मेरे पर्सनालिटी के किस किस डायमेंशन पे मुझसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये फर्स्ट था। और उसके लिए हमने आपको आपको पता नहीं याद है कि नहीं याद है, मुझे याद है, मैंने सात एरिया बताया था, सात एरिया बताया था जहां पर आपको फोकस करना है, ठीक है। और उस एरिया में आप जानते हैं कि आपका कौन कौन सा एरिया था। एक सबसे पहला एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से जाऊं तो उसमें सबसे पहले आपसे यहीं से इंटरव्यू बिल्डअप होगा, क्योंकि उनके पास कोई आपका आज जो ग्रुप में एक इंटरव्यू फॉर्मेट जारी किया गया है bpsc सिक्सटी सेवेंथ वाला जो इंटरव्यू, जो bpsc सिक्सटी सेवेंथ का इंटरव्यू देने के लिए जब आप जाते हैं, आपके लिए भी सिक्सटी एट्थ का एक वो फॉर्म भेजेंगे, और दो होगा, एक प्रायोरिटी के लिए होगा और एक आपका डिटेल जो आपका बायोडेटा होगा, उस वो चीज़ दोनों भेजेंगे। तो हम लोगों ने एज ए एज ए कहा जाए कि एक बैकग्राउंड के रूप में आपके दिमाग में रहे कि उसमें इंटरव्यू का जो फॉर्म आप भरेंगे तो उसमें क्या-क्या आपको डिटेल भरना होगा, इसके लिए हमने क्या किया है कि आपको वो ग्रुप में शेयर करवा दिया था मिथिलेश जी से।
ठीक है, तो उसको एक बार प्रिंट आउट निकाल करके उस फॉर्म को और अपना जरूर भर लेंगे, तो उससे आपको पता चलेगा कि bpsc के फॉर्म में जो इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो इंफॉर्मेशन मेरे पास मिसिंग है। क्योंकि जब आपका आपका फॉर्म जब सिक्सटी एट्थ का आएगा और उस टाइम पे आपको पता चलेगा कि मुझे ये डॉक्यूमेंट चाहिए था और वो डॉक्यूमेंट्स मैंने अरेंज नहीं किया, तो फिर जल्दबाजी हो जाएँगी, पैनिक हो जाएँगे आप, ठीक है। तो ये जो सिक्सटी सेवन्थ वाला फॉर्मेट जो आपको दिया गया है, इस फॉर्मेट को आप क्या करेंगे, इसका प्रिंट आउट ले लेंगे और प्रिंट आउट लेकर के इसको भर लेंगे। एक बात है। अब सात टोटल एरियाज हैं जो आपका फोकस होगा और उसमें यहीं से इंटरव्यू बिल्डअप, उनके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। जब आप जा रहे हैं तो बोर्ड के bpsc एक्चुअली हुआ क्या था कि bpsc के छप्पन उनसठ से के बीच से, क्योंकि ऐसा देखा गया कि बोर्ड के कुछ मेंबर्स थे जो बिल्कुल कास्ट बेस पे, क्योंकि वहीं पे जैसे मान लो आप जाओगे, मैं मान लो किसी पर्टिकुलर कास्ट का हूं, ठीक है, तो कुछ कास्ट की तो सूचना बड़े आसानी से मिल जाती है। जैसे आपसे पूछा जाएगा भाई आपका नाम क्या है, तो आप तो बता देंगे कि मेरा नाम फलाना दुबे है, फलाना त्रिवेदी है, तो बहुत चांस है कि आप ब्राह्मण हैं। कुछ कास्ट में आपको इंफॉर्मेशन कास्ट बेस पे, और मान लो पैनल में अगर कोई उस तरह के कोई ब्राह्मण बैठे हुए हैं तो एकदम से वो इमोशनल हो जाते हैं कि चलो एक बच्चे का अपनी जाति के एक बच्चे के कल्याण करने का मौका मिला तो अब इसको अब, और आप क्या करेंगे, आप बाकी लोगों को भी थोड़े भी डोमिनेंट अगर आप हैं तो बाकी लोगों को भी आप इन्फ्लुएंस करेंगे कि इस कैंडिडेट में बहुत पोटेंशियल, इस कैंडिडेट को हमें निकालना चाहिए। और किसी पर्टिकुलर कास्ट के अगेंस्ट अगर आप हैं, ठीक है, तो उसका कैंडिडेट आएगा, वो अच्छा परफॉर्म करेगा, तब भी आप उसमें निगेटिविटी खोजेंगे। तो ऐसा हुआ कि मेरे रहते, और ये इसका वीडियो, इसका कोई ऑडियो वगैरह लीक हो गया, तो bpsc ने क्या किया कि बीच 56 छप्पन उनसठ का जो इंटरव्यू चल रहा था उसके ठीक बीच में से उस मेंबर को हटाया और हटा करके एक कंडी, एक उसमें एक फॉर्मेट फिक्स किया कि bpsc के एग्जाम में जब आप इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे तो आपसे कोई आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं पूछा जाएगा, आपका डिस्ट्रिक्ट नहीं पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा। आपका मोतिहारी के हैं, नालंदा के हैं, कई लोगों को मैं पैनल को देखता हूं जो आप, और इसके लिए फायदा ये है कि आपको जो Aastha IAS वाला जो बुकलेट दिया जाएगा, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप जब बनता है तो जैसे आप इंटरव्यू देके वहां से बाहर आएंगे तो उसमें आप अपना एक टेस्टिमोनियल्स उसमें देते हैं, लिखते हैं कि मुझसे मेरा ये पैनल था और उसमें मुझसे ये क्वेश्चन पूछा गया, तो वही सारे क्वेश्चन को एक जगह कलेक्ट करके वो बुकलेट बना हुआ है और वो छप्पन उनसठ से लेकर के आज तक का है बुकलेट वो, ठीक है। तो उसका फायदा क्या होगा, उसका क्या इंपॉर्टेंस है उस बुकलेट का, वो मैं बता देता हूँ। लेकिन उसमें क्या हुआ कि जब ये, तो वो इंटरव्यू फिर आप ही से क्वेश्चन पूछ करके आपके इंटरव्यू को बिल्डअप करते हैं वो, और उसमें क्या करते हैं, कहाँ से शुरू करते हैं, भाई आपने कहाँ से ग्रेजुएशन किया, कब ग्रेजुएशन किया, ठीक है, क्या आपका सब्जेक्ट है, ये तीन बेसिक क्वेश्चन होगा। क्या इंफॉर्मेशन इससे मिल गया उनको कि भाई आपने बीटेक किया है, किस ब्रांच में किया है, तो अब तो उनको मिल गया ना आपसे क्वेश्चन पूछने के लिए ग्राउंड। कब किया आपने, तो जैसे आपने लिख दिया कि 2016 में मैंने किया, 2018 में मैंने किया, 2015 में मैंने किया, तो दूसरा एक क्वेश्चन आ गया ना कि तब से आप क्या कर रहे हैं, एक क्वेश्चन पूछने का उनका दूसरा एक एरिया डिफाइन हो गया। और तीसरा हो गया कहाँ से आप पढ़े हैं, तो आप बताएंगे किस यूनिवर्सिटी से, तो आप यूनिवर्सिटी, तो उस यूनिवर्सिटी के बारे में भी कुछ आपसे पूछ सकते हैं। तो एक क्वेश्चन से उनको तीन एरिया मिल गया। देखो कैसे इंटरव्यू बिल्डअप हो रहा है। दूसरा जो सेकंड फोकस एरिया पे जाएंगे कि भाई आपका ऑप्शनल क्या है, ठीक है। तो 67 तक ऑप्शनल का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस था, अब ऑप्शनल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, आप जानते हैं क्वालिफाइंग है, लेकिन फिर भी उनके इच्छा पे डिपेंड करता है, वो पूछ सकते हैं कि आपका ऑप्शनल क्या है, क्योंकि ऑप्शनल यहाँ जीरो नहीं है, ऑप्शनल क्वालिफाइंग है। तो फिर यहाँ से क्या क्वेश्चन आया, यहाँ से दो तरह का क्वेश्चन आएगा। कैसे? आपने जैसे मान लीजिए किसी ने कंप्यूटर साइंस और यहाँ पे चेंज किया, ज्योग्राफी ले लिया, किसी का मान लीजिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग था, सोशियोलॉजी ले लिया, तो एक क्वेश्चन बन गया ना यहाँ पे। सेम अगर है तो कोई दिक्कत नहीं है, सोशियोलॉजी है सोशियोलॉजी है, ज्योग्राफी है ज्योग्राफी है, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपने चेंज किया तो फिर दो क्वेश्चन यहाँ से हो गया, क्यों चेंज किया, और दूसरा उस सब्जेक्ट के, के बारे में, ठीक है, उस जो ऑप्शनल आपका है उसके बारे में। तो यहाँ पे क्या हो गया, इस दूसरे फोकस एरिया से दो तरह के, तो टोटल तीन और दो पांच एरिया हो गया आपसे क्वेश्चन पूछने का। स्वाभाविक रूप से तीसरा एरिया है, भाई आप डीएसपी बनेंगे और आप एसडीएम बनेंगे, डीएसपी की ही बात करूं तो डीएसपी बनने जा रहे हैं, तो एक होगा ना वहां पे कि भाई अगर डीएसपी सोएगा तो पूरा सब डिवीजन जगेगा, और डीएसपी जगेगा तो पूरा सब डिवीजन सोएगा। तो यहां जगने और सोने का मतलब क्या है कि डीएसपी का, के जिस व्यक्ति को एसडीपीओ के लिए अपॉइंट किया जा रहा है वो अपने आसपास की घटनाओं के बारे में कितना अवेयर है, कितना जागरूक है, कितना ईगर है टू नो। अब कल मान लीजिए मिजोरम का इलेक्शन का रिजल्ट आया और आप एकदम उसके बारे में कुछ नहीं जानते हैं, ठीक है, आप परसों पता चला कि चार राज्यों का रिजल्ट आया और आप उसके बारे में कुछ नहीं जानते, दिन भर मीडिया में चला है, सारे अखबारों में लिखा हुआ है और आप कुछ नहीं जानते हैं, इसका क्या मीनिंग हुआ? कि आप डीएसपी के रूप में बन के, अगर डीएसपी आपको बना दिया जाए तो रात को चैन से सोएंगे कि जगेंगे, ठीक है, इसका मतलब। तो ये वाला जो हुआ कंटेम्प्रोरी इशू, एक नेक्स्ट जो फोकस एरिया हुआ, तीसरा कौन सा था, कंटेम्प्रोरी इशू। और कंटेम्प्रोरी इशू का तीन इशू है, आप जानते हैं, उस पर आपसे फैक्चुअल क्वेश्चन भी होगा, एनालिटिकल क्वेश्चन भी हो सकता है। क्या फैक्चुअल क्वेश्चन हो सकता है? International issues, Israel Hamas, Gaza पट्टी, वेस्ट बैंक, ये सारे मुद्दों पर। दूसरा हो सकता है मान लीजिए नेशनल इश्यूज में कई सारे सुप्रीम कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट के साथ कई सारी बातें घट हो रही हैं, ये जो इलेक्शन वाला मुद्दा है इसको लेकर के, ये दूसरा है। तीसरा एक इंडिया अलायंस के से जुड़ी हुई बातें, इसका क्या भविष्य है, क्या आप समझते हैं, ये सब। और तीसरा एक हो जाता है बिहार को लेकर के। तो कंटेम्प्रेरी इशू के तीन पार्ट हो गए। अभी भी जो टी ट्वेंटी का ऑस्ट्रेलिया के साथ मैच हुआ इसके बारे में, आईसीसी वर्ल्ड कप हुआ इसके बारे में, ये सारे इशूज हैं जिसके बारे में आपको जानना चाहिए। तो थर्ड फोकस एरिया कौन सा हुआ, कंटेम्प्रेरी इशूज, ठीक है। तो कितने टोटल एरिया हो गए जहां से वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं? छह टोटल एरिया हुआ। पहले वाले फोकस एरिया से तीन, दूसरे वाले से दो और तीसरे वाले से एक।
मैंने कहा जाए कंटेम्प्रेरी इशू में तीनों तीनों जगह से इस तीन को ले लें तो कितना हो जाएगा, पाँच तीन आठ हो गया, आठ एरिया हो गया जहां से क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं। तो चौथा फोकस एरिया है वो है हॉबी। और मैं इस बात को स्ट्रांगली रिकमेंड आपको करता हूं कि जैसे कल भी चर्चा में बताया था कि क्रिकेट और डायरी <coughs> ये bpsc का हॉबी नहीं है, ये आपका रिस्पेक्ट नहीं बढ़ाता है। आप जाएंगे इंटरव्यू देने के लिए, दुनिया इंडिया में सारे लोगों को क्रिकेट अच्छा लगता है, आपको भी क्रिकेट अच्छा लगता है, लेकिन कई बार कहा जाता है किसी भी विकसित देश में क्रिकेट नहीं खेला जाता है। एक ब्रिटेन को छोड़ दीजिए तो अमेरिका में क्रिकेट नहीं खेला जाता है, बाकी और ये इंडिया वाले जा जा करके जो फैला रहे हैं वो अलग बात है, अदरवाइज क्योंकि ये बड़ा टाइम टेकिंग गेम है ये, ठीक है। और आप अगर वहीं पे बोलिए कि आपको फुटबॉल अच्छा लगता है, आपको कबड्डी अच्छा लगता है, आपका हॉबी क्या है? फुटबॉल मैच देखना, आपका हॉबी क्या है? कबड्डी देखना, इसके भी मैच हो रहे हैं। अभी इंडिया ने कुवैत को हराया था, फीफा वर्ल्ड कप के लिए जो तैयारी है, तैयारी की प्रक्रिया में कुवैत को हराया था, और शायद किससे हार गया था, एक से हार गया था, शायद कतर से हार गया था एक। तो अगर आप बोलते हैं फुटबॉल मैच देखना मुझे अच्छा लगता है, आप बोलते हैं कि मुझे कबड्डी देखना अच्छा लगता है पटना पायरेट्स के बारे में, तो फिर ये ये क्रिकेट आपका इमेज बढ़ाता नहीं है, आपका इमेज घटाता है। तो बेहतर ये है कि टाइम रहते ही, अगर अभी एक महीने का टाइम है, आप ये वाले लड़कियों के लिए जाते हैं तो अलग अलग तरह के यहाँ पे हैं, जैसे वो उसको कुछ टेक्निकल नाम ही दिया जाता है कि जो वेस्ट से एक डेकोरेटिव सामान बनाना, हाँ इस इस तरह का होता है, पेंटिंग करना। फिर लड़कियों के लिए एक जो हम मैं मेरा लड़कियों के लिए एक थोड़ा सा ये ये ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता है, वो जो ज़्यादा अच्छा नहीं माना जाता है वो होता है कुकिंग। जनरली क्या होता है कि वो मना कर देते हैं कुकिंग से, क्योंकि लड़कियों के बारे में कहा जाता है कि भाई लड़कियों के लिए कुकिंग क्या है, ये तो खाना बनाना तो उनका उनका वो है, उनका तो काम है, वो ये हॉबी कैसे हो सकता है। तो अब आपको ना, ये भी टीचिंग भी बहुत अच्छा हॉबी नहीं है, ये भी प्रोफेशन है, ये ये प्रोफेशन है। तो वहीं पे तुरंत क्वेश्चन हो जाएगा कि टीचिंग आपका हॉबी है तो आप यहाँ क्या कर रही हैं, आप टीचर ही क्यों नहीं बन जाते, बिहार सरकार के द्वारा इतने स्कीम है, आपका हॉबी ही है, आपको अच्छा लगता है, तो इसमें आता है कुकिंग। तो ये कुकिंग हुआ, टीचिंग हुआ, ये सब बहुत अच्छे, बहुत अच्छा नहीं हॉबी माना जाता है। एक हॉबी डालना चाहिए, देखो एक हॉबी से ज्यादा नहीं डाला जाता है। लोग बेवजह का दो तीन बोलते हैं, दो तीन बोल देते हैं। रीजन इसके पीछे लॉजिक देखो क्या है, जिसका एकेडमिक्स ऑप्शनल कंटेम्प्ररी अच्छा है, कहीं जॉब में है वो अच्छा है, तो हॉबी नीचे दबाया जाता है। हॉबी को क्या कहा जाता है, बहुत ही हल्का सा हॉबी रखा जाता है जिससे बोर्ड उस पर हॉबी पर कम जाए और आपके एकेडमिक पोर्शन पर ज्यादा रहे, क्योंकि अल्टीमेटली इंटरव्यू तो आपके रिप्लाई के रिप्लाई पर डिपेंड कर रहा है ना।
तो हम वही रिप्लाई करेंगे जो हमारा जो हमारा जहां हमारा स्ट्रेंथ हो। तो अगर आपका ये सब पोर्शन अगर आपका ठीक नहीं है तो आप क्या करेंगे, अपने हॉबी को हॉबी को अगर ये अच्छा नहीं है तो हॉबी को उठा देंगे। मन करेगा ये एक दो तीन चार दे दो, उसी में कम से कम उलझे हमसे थोड़ी देर बहस करे, बहुत अच्छा जवाब दे जाएंगे तो अस्सी नंबर देंगे वो, ठीक है। ये अगर हॉबी भी संभाल लेंगे तो अस्सी नंबर दे देंगे वो, नब्बे तो नहीं देंगे, क्योंकि आपका ये पोर्शन अगर कमजोर है और ये पोर्शन अच्छा है और हॉबी को भी आपने कॉम्प्लिकेटेड कर दिया, तीन चार दे दिया, तब आप बोर्ड को, आप खुद ही बताइए कि आप बोर्ड को कहाँ फोकस करवाना चाहते हैं। आपने खुद ही आपने उलझा दिया बोर्ड को, तो आपने खुद ही बोर्ड को उलझा दिया तो बोर्ड भी पंद्रह मिनट आपके साथ उलझा रहेगा, बोर्ड भी कोई डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि आपसे कहां से क्वेश्चन पूछे वो, ठीक है। तो बेहतर ये होता है कि मैक्स एक हॉबी दिखा जाता है, एक से ज्यादा हॉबी अदरवाइज देखो likes and hobby both are different. Likes आपके बहुत सारे हो सकते हैं, हर आदमी के होते हैं, कई लोगों को कई सारी चीजें, खाना खाना किसी को अच्छा लगता है, किसी को खाना बनाना अच्छा लगता है, किसी को गाना, लेकिन एक हॉबी जो कि मेरा, जैसे हम मुझसे कोई पूछे तो मुझे भी बहुत सारी चीजें अच्छी लगती हैं, मैं भी क्रिकेट मैच देखता हूँ, फुटबॉल मैच भी मैं देखता हूँ, कभी पिक्चर होता है तो उसको भी कभी कभी देखता हूँ, ठीक है। लेकिन मेरा हॉबी क्या है, मुझे घूमना अच्छा लगता है। अभी कोई मुझसे आके कहे कि कहीं चला जाए घूमने, तो हम कहेंगे अच्छा, फिर हमारा दिमाग काम करना शुरू करेगा कि क्लास का कैसे, क्लास का क्या होगा, तो क्लास का कुछ अरेंज करेंगे, निकल जाएंगे घूमने। अभी पता नहीं, अब सोचो शनिवार को, शनिवार को शाम को, सैटरडे को शाम को देहरादून गए, ठीक है, देहरादून गए, देहरादून में जाकर के वहीं पे एक स्टूडेंट थी, उसने क्या किया था कि पूरे रहने का कमर्शियल टैक्स अफसर में, में अपने यहाँ से भी बड़े सारे लोग कमर्शियल टैक्स में सेलेक्टेड हैं, तो बिहार का कमर्शियल टैक्स और उत्तराखंड के कमर्शियल टैक्स में हमें बड़ा अंतर दिखा। वो कमर्शियल टैक्स उसने पंद्रह सोलह अठारह हजार रुपए का रूम था, कॉटेज था, तीन दो फैमिली थी हम लोग थे, तो पता लगा कि तीन उसने फ्री में करवाया हुआ था, ना ना सर एक रुपया नहीं देना है, रहना फ्री, खाना फ्री, सब आप चुपचाप बस आप निकल के यहाँ से आप, आप चले जाइए, बाकी आप चिंता मत करिए। लॉजिक क्या था कि सर ये होटल वाले ये बड़े सारे जो मैरिज अरेंज करते हैं उस पर भी जीएसटी नहीं देते हैं। आप देखेंगे पूरे देश में जो होटलों का बहुत बड़ा इनकम का स्रोत एक मैरिज का है, तो मैरिज में दस लाख रुपए का बिल है, वो दस के दस लाख पर जीएसटी तो लेते नहीं है वो कुछ का, तो और ये किसको पता है, स्टेट टैक्स वालों को पता है। तो उसके तीन, उसके लिए, उसके किसी बहुत खास गेस्ट के लिए अगर दो तीन रूम होटल वाला दे दिया और एक दिन दो चार दो चार डिनर करा दिया तो उससे क्या हो गया। अब हमने ये तय किया हुआ है कि बिहार में भी हमारे बड़े सारे कमर्शियल टैक्स वाले हैं, तो उनको भी मैं जाके, अभी मैं सोच ही रहा था कि मैं दो चार को डांटूं कि बताओ तुम लोग इतना भी हम लोगों के लिए नहीं करते हो, बताओ ये उत्तराखंड की, उत्तराखंड में लड़की पोस्टेड है वो सब इतना सब कुछ कर देती है, तो उसका ये लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है कि सर आप निश्चिंत रहिए, ये हो जाएगा, ये ये आपको इस बारे में सोचना भी नहीं, एक दिन रहना है, दो दिन रहना है, फिर आते समय बोले कि सर फिर एक दोबारा फिर आइएगा, फिर मैंने पूरी फैमिली लेकर के, आप निश्चिंत रहिए। खैर मैं ये बताना चाहता हूँ, देखो क्या है इसमें, इसमें ये होता है कि आ, क्या तो बता रहा था।
हॉबीज को लेकर के, ठीक है, तो मुझे घूमना अच्छा लगता है, आप भी अपना जो भी, तो इस तरह से थोड़ा सा हटके रखो। जैसे नहीं कहा जाता है कि सर मुझे तबला बजाने अच्छा लगता है, मुझे हारमोनियम बजाने अच्छा लगता है, मुझे बांसुरी बजाना अच्छा लगता है, इस तरह के कुछ, मुझे मेहंदी आर्ट मुझे पसंद है, ठीक है, मुझे फेस रीडिंग अच्छा है, अच्छा लगता है, मैं फेस रीडिंग, मुझे एस्ट्रोलॉजी अच्छा लगता है, मैं हाथ देखना मुझे अच्छा लगता है। सर कोई भी मिलता है उसका हाथ खींच करके देखते हैं कि तो देखें इसके हाथ में क्या होने वाला है। ये सारे क्या होता है ना कि जब आप बोलेंगे तो वो सिचुएशन को पॉजिटिव बनाएगा और तब जाकर के 80 प्लस का ग्राउंड तैयार होता है। कई बार लोग आते हैं लौट के आके बोलते हैं कि सर मुझे बोर्ड ने 50 नंबर दिया, आप बोर्ड के ऊपर जाकर के बैठ जाएंगे, ये नहीं कहा जाता है कि मैंने बिल्कुल कॉन्फिडेंस सब सत्यानाश करके, कॉन्फिडेंस वगैरह सत्यानाश करके, दुखी होकर के, तनाव दबाव में आकर के अब बोर्ड के मत्थे पर बैठ जाएंगे तो बोर्ड कितना, बोर्ड क्या करेगा? अब बोर्ड आपके ऊपर डिपेंड करता है ना कि बोर्ड के अंदर जा करके वहां के सिचुएशन को थोड़ा पॉजिटिव, पॉजिटिव बनाएं, थोड़े इंथुजियाज्म, थोड़ी एनर्जी उसमें डालें, थोड़ा उसमें एक्साइटमेंट रहे। तो एक्साइटमेंट कैसे रहेगा भाई? आपके प्रेजेंस से, आपके एटिकेट से, आपके आंसर से, आंसर में थोड़े इंटरेस्टिंग जवाब से, आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड से, तब तो सिचुएशन पॉजिटिव होगा, तब तो 80 प्लस। तो कई लोग आते हैं मिलने के लिए, बोलते हैं सर 82 मार्क्स आया है इंटरव्यू। सीधा पहला ही क्वेश्चन होता है कि 8 नंबर कहाँ कट गया, क्योंकि जिसको 82 आ रहा है इसका मतलब है कि उसने जरूर पूरे इंटरव्यू में एक आध दो क्वेश्चन गड़बड़ किया है, इस कारण से इसका ये 8 कटा है। तो वो बताते हैं कि हाँ सर मुझसे ऐसे हो गया, मुझसे ऐसे हो गया, मुझसे ऐसे हो गया, नहीं तो बोर्ड उसको 90 देने के लिए तैयार बैठा हुआ था। वो एक आध दो क्वेश्चन अगर आगे पीछे नहीं रहता तो 90 मिलना था, ठीक है। 50 आ रहा है, इसका मतलब बोर्ड ने डिसाइड किया हुआ है कि बस वो उस ऐसे कैंडिडेट को 50 आता है जो कि जा करके इंटरव्यू बोर्ड में जाकर के क्या करता है, बैठ जाते हैं। बुलडोजर से बोलने के लिए, बोलने के लिए इंस्टिगेट करना पड़ता है कि कुछ बोलो, एनर्जी डालना होता है, कई सारी बातें होती हैं तब जाकर के। खैर, तो हॉबी वाले पे क्या है ध्यान रखिए, अभी एक महीने का टाइम है, कुछ हॉबी विकिपीडिया पे सब कुछ मिल जाता है, जो भी हॉबी आप रखेंगे, चेस खेलना आपको अच्छा लगता है, कुछ भी आप थोड़े इंटरेस्टिंग रखिए जो दूसरों से, नहीं तो आप इंटरव्यू देने जब जाएंगे आप पहले कैंडिडेट नहीं होंगे। कई लोग पहले कैंडिडेट तो एक ही होंगे ना, 4 बोर्ड होगा तो 4 पहले कैंडिडेट होंगे। उसके बाद वो ये डायरी और क्रिकेट सुन सुन करना पक जाते हैं, और जहां ये बोले और वो पक, मान लो पहले से थके हुए हैं इस हॉबी को सुन करके, तो आपने अपने लिए ही 80 का लिमिट तय कर लिया। ना ज्यादा हो, ज्यादा कॉमन नहीं है ये, पेंटिंग और आर्ट एंड क्राफ्ट ठीक हॉबी है ना, ऐसा नहीं है। तो जैसे ही आपने इस तरह की बात बोला ना, आपने अपने लिए तय कर लिया 80 का लिमिट, क्योंकि ये जो हॉबी से जो आपको 8-10 नंबर मिलने वाला था वो आपको नहीं मिलने वाला है, वो उल्टा और माइनस दो, माइनस दो चार नंबर किया हुआ है वो, चाहे कितना भी अच्छा आपने जवाब दिया है। खैर, तो ये चौथा फोकस एरिया कौन सा हो गया, ये आपका हॉबी का। तो पांचवा कौन सा एरिया है? तो फिफ्थ एरिया कौन सा है? पोस्ट प्रायोरिटी। भाई आपसे पूछेंगे कि भाई आप क्यों एसडीएम क्यों बनना चाहते हैं, डीएसपी क्यों बनना चाहते हैं, एसडीएम का काम बताइए, डीएसपी का काम बताइए, कुछ लीगल जो भी चेंजेज हो रहे हैं सीआरपीसी आईपीसी उसके बारे में बताइए, ये सारी बातें। तो फिफ्थ कौन सा हुआ? ये पोस्ट प्रायोरिटी। सिक्स्थ हुआ, सिक्स्थ था में, सिक्स्थ कौन सा बताया था, कोई किसी को याद है? एटिकेट और एटीट्यूड और एटिकेट। और सातवां गैप ईयर, गैप ईयर, सातवां गैप ईयर उधर भीतर ही ले लिया था, ठीक है, एटीट्यूड और एटिकेट। अब तो ये फोकस एरिया था। दूसरा इसमें था कि भाई जो एक तो एक, एक तीन पार्ट में वीडियो बनाया था हमने, एक तो ये बताया फोकस एरिया आपका क्लियर है। अब जो आज डिस्कशन का जो विषय है, ठीक है, डिस्कशन का विषय है वो है जैसे ये जाकर के हमसे पूछे कि सर हम इंटरव्यू बोर्ड में, इंटरव्यू बोर्ड का एक वर्चुअल प्रेजेंटेशन, तो उसमें क्या होता है bpsc के साथ जो एटीट्यूड और एटिकेट का, चूंकि एक बात हमेशा ध्यान रखो, फर्स्ट पार्ट ऑफ इंटरव्यू जो लास्ट में जो हम बताए उसको सबसे पहले डिस्कस करते हैं। होता क्या है, बिहार एक राज्य है, बिहार राज्य और बिहारी जो लोग होते हैं उसी में से चार लोग आपके इंटरव्यू में बैठे रहेंगे। अब उनकी, उन चार लोगों का साइकोलॉजिकल एनालिसिस, वो चार का क्या सोच है एक आदमी अगर वहां जाता है तो उसके प्रति, तो हर जगह है कि जब तक आप गेट के बाहर हैं तब तक वो जो बैठे हुए लोग हैं वो जानते हैं कि bpsc का मेंस पास करना आसान बात नहीं है। ये जो आने वाला कैंडिडेट है वो एक पोटेंशियल कैंडिडेट है, it's not a easy task, ठीक है, एक ये डिफिकल्ट काम है जो कैंडिडेट परफॉर्म करके आ रहा है। आप भी जानते हैं, हम भी किसी को बोलिए जा करके अभी के टाइम पे तो एक होप पैदा होता है कि एक अधिकारी का होप पैदा हो जाता है, ये कल बच्चा सिलेक्ट हो सकता है। तो जब तक आप गेट के बाहर हैं तब तक गेट में जो चार लोग बैठे हुए हैं उनके मन में क्या आ रहा है, आपके प्रति क्या है, एक पॉजिटिव इंप्रेशन है। फर्स्ट पार्ट ध्यान रखिए, they have a positive impression about you, first part हो गया। अब जब अंदर आप जाते हैं तो वहीं से आपका एटीट्यूड और etiquette now will decide three thing. कौन कौन सा? एक, आपका जो ये पॉजिटिव इंप्रेशन है दैट विल बी अपग्रेडेड, वो अपग्रेड होगा, that will be maintained and that will be degraded. क्या इसका मीनिंग हुआ? 80 प्लस, 60 से 80 और 60 से कम। 60 से कम का मतलब हुआ कि आपने वहां जाकर के एटिकेट का कम यूज किया है और एटीट्यूड का ज्यादा यूज किया है।
और एटीट्यूड का किसी भी रूप में जवाब देना, यूपीएससी में एटीट्यूड एक पर्सनालिटी का पार्ट माना जाता है, कॉन्फिडेंस कहा जाता है। बिहार में एटीट्यूड, किसी भी तरह का एटीट्यूड घमंड कहा जाता है, बहुत घमंडी आदमी है, बहुत एरोगेंट आदमी है। बिहार में दो ही मोड में होता है, या तो या तो बहुत अच्छा बच्चा या तो बहुत घमंडी बच्चा। वो एरोगेंस वहां वर्ड होता है, वहां पे कॉन्फिडेंस वर्ड नहीं होता है। तो आप क्या चाहें भाई, जिसके पैर तले आपका गर्दन फंसा हुआ है, अगर वो 80 प्लस मार्क्स आपको दे देते हैं, 85 मार्क्स जनरल कैटेगरी में अगर दे देते हैं, तो कटअप पर भी क्वालिफाई होने के बाद आपका लिस्ट में नाम रहेगा। और हमने वो दर्द देखा हुआ है लोगों का, नाम होने और नाम नहीं होने का। आम आदमी और खास आदमी का डिफरेंस हमने हमसे ज्यादा किसी ने नहीं देखा है। आम आदमी का, का और खास आदमी का, जब वो उस व्हाट्सएप ग्रुप में जब कहा जाता है कि आप अपना फोटो डालिए जिससे कि लोग आपको रिकॉग्नाइज करें, तो जब लोग स्मार्ट सा फोटो डालते हैं और उसी टाइम पे हम देखते रहते हैं कि जब उसमें से लोग एग्जिट कर रहे होते हैं, रिजल्ट आते ही जब लोग एग्जिट करते हैं और जब लोग उसमें अपना स्मार्ट फोटो डालते हैं, उसका डिफरेंस समझ के देखो। ठीक है, हमारा नाम उस एग्जिट वाले में ना हो, हमारा नाम फोटो डालने वाले में हो। इसके लिए क्या तरीका है? एक चीज जो मेरे हाथ में है वो तो ये है ना कि मैं बेस्ट ऑफ जो शिष्टाचार है, और ये मेरा, मेरा संस्कार भी है कि भाई अपने से सीनियर के प्रति मैं अधिकतम शिष्टाचार, ये मेरा संस्कार है, एक अच्छा संस्कार है ये। एरोगेंस एक खराब संस्कार है। और यहां तो मेरा, यहां तो इस संस्कार के बदले मुझे रिटर्न गिफ्ट मिलना है, और रिटर्न गिफ्ट छोटा वाला रिटर्न गिफ्ट नहीं मिलना है, बहुत बड़ा वाला रिटर्न गिफ्ट मिलना है। तो जब इतना बड़ा रिटर्न गिफ्ट मिलना है इस शिष्टाचार से, तो मैं क्यों नहीं अधिकतम शिष्टाचार, जीरो एटीट्यूड और 100% एटिकेट में शो करूं। ये तो मेरी बेसिक रिक्वायरमेंट है ना। वहां जाकर के जो एटीट्यूड, जो एटिकेट का जो कुछ कंपोनेंट्स होते हैं, क्या-क्या, गेट खोलना, वेट करना, पूछना, जाना, कुर्सी पर पास जाकर के खड़ा होना, ऐसे पॉकेट में हाथ डाल के नहीं खड़ा होना, ऐसे खड़ा हो जाना, कमर पर हाथ डाल के खड़ा हो जाना। भैया तो आप आगे की तरफ हाथ कर लीजिए, आगे की तरफ हाथ कर लीजिए, या, या अपना ऐसे सीधे खड़ा रहिए, हाथ नीचे करके खड़ा रहिए। क्लियर है? ऐसे भी नहीं जाके खड़ा हुआ जाता है, पॉकेट में हाथ डाल के भी नहीं टेढ़ा होकर खड़ा हुआ जाता है, गर्दन पर हाथ डाल के भी नहीं खड़ा हुआ जाता है, ऐसे भी हाथ डाल के नहीं खड़ा हुआ जाता है। भाई आराम से आप अब जाकर के कुर्सी पे खड़े हो गए। उनका जब ध्यान जाएगा तो आपको बोलेंगे बैठने के लिए, आप बैठिए, thank you. बैठ करके टेबल, टेबल मूवमेंट जिसको बोलते हैं, कल ही कल गिनवा रहे थे, पढ़ के मैं मोबाइल पे खोजा था तो उसमें गिनवा रहे थे। टेबल पे बैठ करके अपने हाथ को किस तरह से होल्ड ऑन करना है, बोलने के दौरान हाथ का यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा सिर का यूज नहीं कर रहे हैं, बॉडी मूवमेंट बहुत ज्यादा नहीं कर रहे हैं, ये जो बेसिक चीजें हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, कब आपका माने जैसे जब गए तो एटिकेट, बिहार के एटिकेट का क्या क्या वो है, क्या कंपलसरी कंडीशंस है, वहाँ पे कंपलसरी कंडीशन है board is never wrong, board कभी गलत नहीं होता है। Although board is wrong but board is not wrong. Board बोल रहा है कि बिहार की राजधानी नई दिल्ली है, सॉरी सर, और आप आपने कहा कि बिहार की राजधानी, उन्होंने पूछा बिहार की राजधानी कहाँ है, इतना ज्वलंत, माने सोचो इतना सीधे कैसे मक्खी को निगला जाता है। बिहार की राजधानी कहाँ है, तो आपने कहा सर पटना, ना बिहार की राजधानी तो दिल्ली है। अब सोचो कितना कितना बड़ा ब्लंडर है ये बोर्ड के साइड से, लेकिन पता नहीं बोर्ड किस सेंस से ये बोल रहा है। हो सकता है बोर्ड नहीं जानता हो, इस कारण से ऐसा कर रहा है। हो सकता है कि बोर्ड कोई इससे आपका आपका रिएक्शन टेस्ट कर रहा है, क्योंकि जब जिस सिस्टम में जाएँगे तो वहां हो सकता है कि कुछ चीजें आपके गलत हों, उस टाइम पे आपका रिएक्शन क्या हो रहा है ये टेस्ट कर रहा हो। तो आपका काम क्या है, वो आपके सीनियर भी हैं, प्रोटोकॉल में भी सीनियर हैं। आप क्या बोलेंगे, सॉरी सर मैं देख मैं सर मैं देख लूंगी, सॉरी सर मैं देख, सॉरी सर मैंने मैंने हो सकता है मैं गलत हूं, सॉरी सर मैं देख लूंगी। Board will never wrong. Ramdhari Singh Dinkar का कोई है रश्मि रथी? आप रामधारी सिंह दिनकर की किताब कौन सी है, रश्मि रथी? आपने, उन्होंने कहा कि नहीं रश्मि रथी नहीं है, वो तो अफजल गगरी छलका बने वो है अंधेर नगरी चौपट राजा या गोदान गबन है। आप बोलेंगे सॉरी सर मैं देख लूंगी, मैं देख लूंगा। इस लेवल का हम्बलनेस आपका वहां पे शो करना है। बोर्ड will never wrong. किसी कई बार चार में से कुछ लोग होते हैं अनप्रिपेयर्ड आते हैं और वो ऐसा चीज पूछ देंगे जिसको लेकर के वो कंफर्म नहीं है, और आप क्या करेंगे, कई लोग हैं लगेंगे गूगल खोल के दिखाने, अरे इससे क्या मिलेगा आपको? बोर्ड के मेंबर ने कोई, कोई गलत ही बोल दिया, उनको गलत साबित करने से आपको क्या मिलने वाला है? आपको ने जो बोलना था वो बोल दिया, आप जो अधिकतम बोल सकते थे वो तो आपने बोल दिया, अब let's board decide. हम हम यही सोचेंगे, ऐसा मिसलीड करने के लिए बोल रहे थे, आप जो बोल सकते थे वो आपने बोल दिया, let's now forget it. अगर वो उसको क्रॉस करते हैं आप बोलिए सॉरी, हो सकता है कि वो सही हो, जो आपको सही लग रहा है हो सकता है किसी कारण से वो सही हो, ठीक है। आज बड़े ही आश्चर्यजनक तरीके से एक वैसे ही वीडियो देख रहे थे कोई बिहार के ही किसी प्राइमरी स्कूल में, तो वो क्या दिखा रहा था कि two plus two equal to five, अब उसको प्रूफ कर दिया उसने, एक प्रूफ कर दिया था उसने, प्रूफ कर दिया था उसने two plus two equal to five. हमने कहा अच्छा, तो उसने प्रूफ कर दिया, तो अब हो सकता है, तो इसलिए इससे क्या सीख मिलता है कि जो चीज आपको लगता है कि ये सही है, हो सकता है कि वो सही ना हो। तो आप वहां पे क्या कर सकते हैं, तो फर्स्ट अगर यहां पे क्या होगा, कब अपग्रेड होगा, जब एक तरीका हुआ कि भाई आपने बोर्ड ने आपसे क्वेश्चन पूछा, आपने बहुत अच्छा उसका जवाब दिया with best of etiquette, upgrade होगा।
बोर्ड ने क्वेश्चन पूछा, आपने सॉरी बोल दिया, आपको नहीं आता था, सर सॉरी सॉरी सर मुझे अभी इसको ये याद नहीं आ रहा है, सॉरी। ये सॉरी क्या करता है, सॉरी जो आपने बोला ये बोर्ड का ईगो, ईगो सेटिस्फाई कर रहा है। देखो मैंने ऐसा क्वेश्चन पूछा कि कैंडिडेट को नहीं आ रहा है, बोर्ड को अच्छा लगता है ये, ठीक है। पहले आपने बेस्ट ऑफ रिप्लाई किया बहुत अच्छे स-, उस एटिकेट के साथ, बोर्ड को लगा कि हाँ ये कैंडिडेट है। जब आपने सॉरी बोला तो बोर्ड का ईगो सेटिस्फाई हुआ कि कोई बात नहीं, आप कोई बात नहीं, आप ये बताइए। सॉरी बोलने से आपका इमेज खराब नहीं हुआ, ये सॉरी बोलना ये आगे वो समझ रहे हैं, मेंटेन रह गया। क्या हो जाएगा, सॉरी बोला आपने तो आपको ना तो प्लस मिला ना तो माइनस मिला, क्या मिला, मेंटेन रह गया। और तीसरा, बोर्ड ने क्वेश्चन पूछा और आपको नहीं आता था और आप सॉरी बोलने के बदले आप उस पर गेस कर रहे हैं। आप खुद साइकोलॉजिकली एनालिसिस करके देखो कि आपके घर में आपने किसी बच्चे से कोई क्वेश्चन पूछा और उसको नहीं आ रहा था और वो उसका रिप्लाई दे रहा है, आपको कैसा लगेगा? गलत रिप्लाई दे रहा है तो आपको कैसा लगेगा? लगेगा ना कि बहुत अज्ञानी बच्चा है। क्या होगा? डिग्रेड होगा। तो इसमें दो चीज तो मेरे हाथ का है ना, कौन सा? एक चीज तो मेरे हाथ का है कि मुझे नहीं आता है, ठीक है, तो मैं गलत बोलने के बदले मैं क्या बोल दूं, सॉरी बोल दूंगा, तो कम से कम डिग्रेड नहीं होगा, कम से कम मेंटेन तो रहेगा। और हो सकता है कि पचास, फिफ्टी वाला जो मैच हो रहा है, फिफ्टी ओवर का मैच हो रहा है, दस ओवर है, ठीक है, वेंकटेश प्रसाद के पास दस ओवर है, पाकिस्तान के अगेंस्ट बॉलिंग कर रहा है, आठ की नौ ओवर तक कोई विकेट नहीं मिला है, लग रहा है कि वेंकटेश प्रसाद क्या, और उधर से जो खेल रहा है खिलाड़ी वो वेंकटेश प्रसाद को इरिटेट कर रहा है, और नौवें की नौवें और दसवें ओवर में जाकर के तीन की चार विकेट निकालता है। हो सकता है कब आपका मौका आ जाए, जब आपका अपने मौके का इंतजार करिए, जो आपके बस में नहीं है तो गेस करने से क्या, गेस बाउंस होने दीजिए सारा, पांच क्वेश्चन पूछा गया पांचों बाउंस होने दीजिए, आप क्या कर सकते हैं? नहीं नहीं, तो अब यही, अब देखो, अब यही तो बात है कि फिर आप एसडीएम बनने जा रहे हैं, आप कोई चपरासी बनने नहीं जा रहे हैं। हमारे साथ अभी मॉक पैनल में भी एक बैठेंगे, 1987 का इंटरव्यू था, केमिस्ट्री उनका ऑप्शनल था, एंथ्रोपोलॉजी था, केमिस्ट्री से लगातार सत्रह क्वेश्चन पूछा और सत्रह क्वेश्चन में सब में वो नो बोले, और जब वो हाँ बोले तो बहुत सारे क्वेश्चन का हाँ बोले। टोटल उस जमाने में हम लोगों के टाइम, टाइम पे शायद टू फिफ्टी, थ्री थ्री हंड्रेड का इंटरव्यू होता था, वन एटी सेवन मार्क्स आया था और डिफेंस एंड अकाउंट मिल गया था। अब मत जो, फिर वही बात है कि जो आपको नहीं आता है आप क्या कर लेंगे, गलत बोलेंगे, गेस करेंगे तो तो डिग्रेड होंगे ना, जो है उससे भी खराब होंगे। पर्सनालिटी जो असेसमेंट हुआ है उसका भी, उसमें से भी कुछ कट जाएगा।
लेकिन सॉरी बोलने से तो एक तो हो रहा है ना कि कोई भी आदमी सर्वज्ञ नहीं हो सकता। हो सकता है मैं नहीं जानता हूँ भाई, मैं पढ़ के पास करके ही तो यहाँ आया हूँ, पीटी पास किया हूँ, मेंस पास किया हूँ, नॉलेज की, हो सकता है कि ये क्वेश्चन मैं नहीं जानता हूँ, ऐसा हो सकता है। अच्छा 187 मार्क्स का तो वही बता रहे थे ना, जैसे ये एक बहुत अच्छी बात है, ये सामने सामने बैठे हुए हैं, इन्होंने बताया, एक बहुत अच्छी बात बताया कि सर मान लीजिए अगर पांच सात क्वेश्चन अचानक बाउंस हो रहा हो तो हम कैसे चुप रह सकते हैं। तो हमने कहा कि फिर हमने यही कहा कि तो फिर आप कर ही क्या सकते हैं, चुप रहेंगे तो कम से कम कॉलर, बोर्ड का तो कॉलर ऊंचा हो रहा है ना, कम से कम एक का तो ऊंचा होने दीजिए। वो 87 मार्क्स उन्होंने 17 क्वेश्चन का लगातार बाउंस किए थे वो, और उसके बाद 187 मार्क्स आया था। तो आप जो बेस्ट कर सकते हैं वो क्या कर सकते हैं, वो यही कर सकते हैं ना कि भाई जो नहीं आता है तो इतनी फेयरनेस, ईमानदारी और इतना कॉन्फिडेंस आप में होना चाहिए, इतना कॉन्फिडेंस कि लगातार, मैं ये बताया कि लगातार पांच क्वेश्चन नहीं आ रहा है, लगातार पूरे पंद्रह मिनट एक भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है, तो ईमानदारी क्या कहता है कि आप प्रणाम करके कि सर जा रहा हूं सर, फिर से तैयारी कर, और फिर आपके पास अच्छी तैयारी के साथ आऊंगा, ठीक है, मेरे से जो बेहतर है उनको सिलेक्शन होने का मौका दिया जाए। इतनी ऑनेस्टी और इतना ईमानदारी, इतनी ऑनेस्टी आपके अंदर में होनी चाहिए। हाँ, पेशेंस का टेस्ट हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपको, आपके लिए उपाय क्या हुआ? क्वेश्चन बाउंस होने से मत, बिल्कुल मत डरिए, गलत जवाब देने से डरिए। गलत जवाब आपके, आपके इमेज को डिग्रेड करेगा, बाउंस होना मेंटेन रखेगा, जवाब अपग्रेड करेगा ईमानदारी से। तो ये बात थी। अब उसी में जैसे यहाँ पर मनोज पांडे बिहार के तिरपन पचपन बैच के एस डीएसपी हैं, ठीक है, बिहार के सिंघम माने जाते हैं। हमारी बड़े दिनों से मुलाकात नहीं है, लेकिन मैं सुनता हूं कहीं कहीं। मनोज का एमपी में भी हो गया था और यूपीएससी के भी कैंडिडेट थे। हमने यहां पर बार बार बोल के भेजा था कि बोर्ड कभी गलत नहीं होगा, board will never wrong, board will always right. Manoj Pandey जब गए तो बिहार के एक डीजीपी हुआ करते थे राज्यवर्धन शर्मा जी, वो bpsc के मेंबर बने थे और उन्होंने प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पर मनोज पांडे से कोई क्वेश्चन पूछा। उस समय ऑप्शनल दो हुआ करते थे, तिरपन पचपन की बात बता रहा हूं, 2013 की, ठीक है। तो मनोज पांडे यूपीएससी की तैयारी किया हुआ दिल्ली का कैंडिडेट कैसे प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी नहीं जानते हैं? खूब अच्छे से जानते हैं, खूब अच्छे से उन्होंने जवाब दिया। राज्यवर्धन शर्मा जी ने क्या किया, उसको मॉडिफाई कर दिया जो कि सही नहीं था। अब एक नॉलेजेबल और डीएसपी माइंड वाले आदमी को क्या, क्या उसका, उसका जो एनर्जी है वो क्या बोलता है कि राज्यवर्धन शर्मा से मैं आर्गुमेंट करूं कि नहीं सर मेरा ये सही है, ये है, वो है, ऐसे है, वैसे। मनोज पांडे आ करके बताए कि सर जैसे ही जब ये बात आई मुझे आपकी बात याद आई कि इनको कभी, इनको मुझे करेक्ट नहीं करना है।
और मैंने सॉरी बोला कि सॉरी सर, मैं जाके इसको देख लूंगा। और मनोज पांडे डीएसपी बने और आज बिहार में पता नहीं कहीं किसी जगह पे होंगे, एसडीपीओ होंगे, बड़े अच्छे अधिकारी हैं, पुलिस अधिकारी हैं। क्लियर है ये? तो ये इंपैक्ट होता है। एक बात क्या हुआ कि कभी बोर्ड को करेक्ट नहीं करेंगे। दूसरी बात क्या हुई, गलत गेस नहीं करेंगे, क्योंकि गेस करना बोर्ड के अथॉरिटी को चैलेंज करने जैसा हुआ, बोर्ड के नॉलेज को चैलेंज करने जैसा हुआ। और गेस करने में 90% चांस है गलत होने का। अगर आपको लगता है कि किसी फैक्ट को लेकर के आप कंफर्म नहीं है तो बोर्ड से परमिशन ले लीजिए। बोर्ड को अगर लगता है कि इस क्वेश्चन का गेस करने दिया जाए तो करने दीजिए, अदरवाइज उसको बाउंस होने दीजिए। समझ गए? तो एक पार्ट ये था। दूसरा पार्ट हमने हॉबी में जितना बोलना था उतना बोला। तो हॉबी के लिए आपको क्या करना चाहिए, तीन चार हॉबी नहीं रखेंगे, दो लड़कियां और दो मेल। डायरी राइटिंग और क्रिकेट, ये लड़कियां भी रखती हैं, ठीक है, तो ये मत रखेंगे, डायरी राइटिंग क्रिकेट। और दूसरा हुआ एक कुकिंग और एक और कौन सा, एक कुकिंग और एक टीचिंग और कुकिंग। ये हॉबी बहुत अच्छा हॉबी नहीं होता है, क्योंकि टीचिंग जैसे ही बोलेंगे वैसे ही नया समस्या खड़ा हो जाएगा वहां पे, फिर आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा, वो जस्टिफाई हो जाएगा कि सर इससे वो टीचर के रूप में जाएंगे तो भाई एक स्कूल में काम करना पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर के रूप में जाएंगे तो पूरे अपना जो इस हॉबी है उस हॉबी को यूज करके बड़े सारे स्कूल में टीचिंग जो टीचिंग सिस्टम है उसमें सुधार ला सकती हूँ, ला सकता हूँ। आपको जवाब देना पड़ेगा फिर, अदरवाइज बेहतर है कि। तो ये हॉबी वाला हुआ। अब एक चौथा टाइम हम लोग के पास कमी है, कुछ कुछ क्वेश्चन ही पूछ लो अब इसके बाद, तो फिर एक एक करके कंटेम्पोररी इशू। कंटेम्पोररी इशू में एक और बात ध्यान रखना, कंटेम्पोररी इशू में एक और बात होता है, एक इंटरव्यू आंसर होता है, हर क्वेश्चन का एक इंटरव्यू आंसर होता है, हर क्वेश्चन का, पीटी का इंटरव्यू आंसर, पीटी का आंसर, मेंस का आंसर और इंटरव्यू का आंसर। सेम टॉपिक का मुद्रास्फीति क्या है, what is the inflation, चार ऑप्शन होगा, inflation and its impact mains में, और interview about inflation, inflation in interview. हमेशा bpsc टाइप के इंटरव्यू में जहां पर आपको आंसर देने के लिए कम टाइम मिलता है, क्योंकि बोर्ड को आपके नॉलेज से उनको अपना नॉलेज गेन नहीं करना है, उनको ये जानना है क्वेश्चन पूछ करके कि आपको क्वेश्चन का आंसर आता है कि नहीं आता है। नहीं आता है तो भी आगे बढ़ेंगे वो, आता है तो भी आगे बढ़ेंगे। आपको जिद करने की जरूरत नहीं है कि जो मुझे आता है मैं बता के ही मानूंगी या मानूंगा, ऐसा जिद करने की आवश्यकता नहीं है। आपने आधा सेंटेंस आपने बोला, एक सेंटेंस बोला, बोर्ड को अगर ऐसा इंप्रेशन हो गया कि आपको नॉलेज है, आपको है, तो आपका काम हो गया। अब आप जिद मत करिए कि ना आज तो मैं इनको सिखा के ही, सिखा के ही जाऊँगी। ऐसा जिद नहीं किया जाता है। बोर्ड में जो जहाँ पे बोर्ड काट रहा है, बोर्ड जब बोलना शुरू करेगा आप नहीं बोल सकते हैं, केवल बोर्ड बोलेगा। जब बोर्ड बोलेगा तो आप नहीं बोलेंगे, आप बोलेंगे तो बोर्ड बोल सकता है, लेकिन जब बोर्ड बोलेगा तो आप नहीं बोलेंगे। आप उनके साथ ठहाके नहीं लगाएँगे, वो ठहाका लगाएँगे तो आप मुस्कुराएँगे, आप ही के किसी बात पे वो ठहाका लगाएँगे तो आप मुस्कुराएँगे, आप भी ठहाका नहीं लगाएँगे, वो आपके इतने परिचित नहीं हैं। ये कुछ बेसिक सी बातें हैं जिसको कि आप फॉलो करिए। और बाकी टॉपिक वाइज जो हमने बताया, पोस्ट प्रायोरिटी और हॉबी पर कुछ और, कंटेम्प्ररी इशू ये और अदरवाइज बातें जो भी लोग हम लोगों के साथ हैं, जो कुणाल जी हैं जो छप्पन उनसठ के ट्रेजरी अफसर हैं बिहार भवन में, यहाँ बिहार में पोस्टेड हैं वो, राकेश जी जो वीडियो डिजाइन करके यहाँ पे आए हुए हैं तिरपन पचपन के वो, उसके बाद जाएँगे तो जयप्रकाश जी हैं जो माइनॉरिटी अफेयर्स में डायरेक्टर हैं, बिहार से बहुत बहुत अच्छा नॉलेज रखते हैं, वो वो भी रहेंगे। ऑनलाइन में भी कई लोग जुड़ेंगे यहाँ पे जुड़ करके, और भी लोग बिहार से कई लोग सेलेक्ट होकर के यहाँ पे आए हुए हैं बिहार भवन में, और बिहार का जो सिस्टम दिल्ली में है उसमें जो काम करते हैं वो लोग भी साथ में रहेंगे। हाँ, सब सब बता रहा हूँ, कोई शीर्षासन सबसे बड़ी बात है, कहीं शीर्षासन इस तैयारी के लिए कोई शीर्षासन करने की जरूरत नहीं है। आप अपने जो फोकस एरिया के अनुसार तैयारी करते रहिए। तो आज ही इसको हम लोग खत्म करें फिर आज बोलो। अब बाकी ग्रुप में देखो, ग्रुप जो व्हाट्सएप ग्रुप है ना उसको लिख देता हूं, उस पर अपना ऑडियो रिकॉर्ड करके, अपना जो भी आपका क्वेश्चन है उस पर ऑडियो रिकॉर्ड करके डालो, उसका रिप्लाई करेंगे हम लोग। ना ना अभी अलाउ करा देते हैं, अभी अलाउ करा देते हैं। अभी तो चूंकि मेकिंग ऑफ प्रोसेस में था, तो जो भी जिसका जो क्वेश्चन है सबको ऑडियो रिकॉर्ड करके या लिख करके किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, चूंकि अपने यहाँ कम से कम बीसों एक्सपर्ट्स हैं, दूसरे कोचिंग के लोग भी सारे हमारे बड़े अच्छे मित्र हैं, आपका जो भी क्वेश्चन होगा उनका उनसे रिप्लाई लेकर के हम ग्रुप में डलवा देंगे, ठीक है। तो जो भी आपके क्वेश्चन है उसको डालिए और उसका जवाब हम बिहार में जितने काम करने वाले लोग हैं उनसे उसका रिप्लाई लेकर के उस ग्रुप में शेयर करा देंगे। तो अपना व्हाट्सएप ग्रुप को मैक्सिमम यूज करिए, ऑप्टिमम लेवल पे यूज करिए और स्ट्रेट फॉरवर्ड तैयारी करिए, सीधे सीधे तैयारी करिए, इसमें कोई ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और सिक्सटी नाइन्थ का मेंस अगर देना है तो उसके लिए कुछ टाइम, पाँच छः सात घंटे, पाँच छः घंटे का टाइम निकालिए, रिवीजन करते रहिए। सिक्सटी एट्थ का चैलेंज अगर क्वालिफाई किए हुए हैं, सिक्सटी नाइन्थ में दिक्कत नहीं आएगा आपको, क्लियर हो जाएगा। तो चलो आज के लिए इतना ही, फिर दोबारा मिलेंगे, ग्रुप में आपको नया मैसेज दिया जाएगा, ठीक है। ठीक है, संडे को सैटरडे या संडे में मॉक इंटरव्यू करेंगे, ठीक है। सैटरडे सैटरडे संडे में एक मॉक इंटरव्यू करेंगे, सैटरडे संडे में, ठीक है। चलो फिर ठीक है, थैंक यू, थैंक यू.